अगर आप sarpanch पद पर खड़ा होने जा रहे हो तो आज मैं आपको पांच ऐसी trick बताने वाला हूं, अगर जिसे आप अपनाते हो तो मैं आपको गारंटी शुदा कह सकता हूं कि आप जो है सौ परसेंट sarpanch का चुनाव जीत जाओगे। ये जो पांच trick है मैंने हमारे ग्राम पंचायत के sarpanch से पूछी है, उन्होंने जो है इस पांच trick को अपनाया और वो जो है लगातार जीतते जा रहे हैं। चलिए मैं आपको वो पांच trick बताता हूँ और साथ में आपको जो है बड़े नियम बताने वाला हूँ sarpanch पद पर खड़े होने के लिए आपको क्या योग्यता होनी चाहिए। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आप sarpanch पद पर खड़ा होने जा रहे हो तो। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आप इसी तरह की अपडेट पल पल की पाना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल को प्रेस कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए सबसे पहले trick ये है कि आपको अपने ग्रामवासियों से मिलना होगा, जितने भी आपके गांव में रहते हैं उन सभी से आपको एक बार जरूर मिलना होगा ताकि जो है आपकी पहचान उनसे बन सके। आपको सभी ग्रामवासियों से उनकी समस्या पूछनी है और उन्हें श्योर करना है कि आपकी समस्या का जो है समाधान जरूर किया जाएगा। इससे ये होगा कि जो है सभी ग्रामवासी आपको जानने लगेंगे और जो है हंड्रेड परसेंट बहुमत भी आपको ही देंगे। बात करते हैं अगली trick की, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगली जो trick है दो नंबर, वो है कि आपको जो है ग्राम पंचायत में अपनी सीट बनानी होगी। यानी कि आपको पता होना चाहिए कि आपके ग्राम में किसकी सीट आने वाली है, एससी, ओबीसी, एसटी या जनरल की। ये बहुत ही ज़रूरी है, ठीक है। अगर आप जिस भी कैटेगरी से हो तो आपको उस ग्राम पंचायत में उसकी अपनी सीट बनानी पड़ेगी, तभी जो है आप पंचायत ग्रा, ग्राम पंचायत का जो है चुनाव लड़ सकते हो sarpanch के तौर पर, तभी जो है आप यहाँ sarpanch पद पर खड़ा हो सकते हो। तो आपको ये काम जरूर करना है कि आपको जो है अपनी ग्राम पंचायत की सीट बनानी पड़ेगी, ठीक है। अगर आप ये नहीं करते हो तो आपका पैसा बर्बाद चला जाएगा। तो ये ध्यान रखें, अगर आप sarpanch पद पर खड़ा होना चाह रहे हो तो आपको अपनी जाति की सीट बनानी पड़ेगी। ये जो है दूसरी trick है जिससे आप sarpanch पद पर खड़ा होकर जो है sarpanch पर जीत सकते हो। बात करते हैं अगली trick की। तीसरी जो trick है वो है विपक्षी दल की, यानी कि जो है विपक्षी दल के बड़े बड़े नेता हैं उसको अपनी टीम में सम्मिलित करना पड़ेगा, यानी कि उनका जो है दिल जीतना पड़ेगा, उनको जो है अपनी टीम में सम्मिलित करना पड़ेगा। देखिए उनकी जो है ग्राम पंचायत के अंदर जो है जानकारी होगी, अगर आप उन्हें सम्मिलित कर लेते हो अपनी टीम के अंदर तो आप जो है हंड्रेड परसेंट जो है ग्राम पंचायत सरकार जो है sarpanch का चुनाव आसानी से जीत जाओगे। तो ये काम जरूर करें कि बड़े बड़े नेताओं को जो है अपनी टीम में सम्मिलित करें ताकि जो है आप sarpanch का चुनाव जीतने में आपको कठिनाई ना आए और आप आसानी से जो है sarpanch का चुनाव जीत सकें। इसलिए विपक्षी दल के बड़े बड़े नेता को अपनी तरफ जरूर करें। अब बात करते हैं नेक्स्ट trick की। चौथी जो trick है वो एक मास्टर प्लान trick है, यानी कि आप उसे फॉलो करें। देखिए सबसे पहले आपको जो है किसानों की बातें सुननी होगी। देखिए जो किसान है या फिर गरीब जो है परिवार से हैं उनकी बातें आपको सुननी पड़ेगी, आपको वहां पर जाना पड़ेगा। जिसके कोई किसान भाई है आपको वहां जाना पड़ेगा और उनकी समस्या का समाधान जो है आपको उसी टाइम करना पड़ेगा। जिसकी कोई भी जो है यहाँ पे डिग्गी की मामला हो गया या फिर कोई नलकूप का मामला हो गया तो आपका जो है उसे सोल्यूशन करके देना पड़ेगा, ठीक है, ताकि किसान भाइयों की जो है हेल्प हो सके और साथ में जो है आपका जो है उन पर विश्वास हो सके और देखिए सबसे ज़्यादा संख्या उन्हीं की होती है किसान की, ठीक है। उसके साथ जो है गरीब का भी जो है आपको पूरी समस्या का जो है समाधान करना होगा, उनको विश्वास दिलाना होगा कि अगर मैं sarpanch बनता हूँ तो आपका समस्या का जो है समाधान अवश्य ही करूँगा। तो इसलिए जो है ये एकदम मास्टर प्लान है कि आपको जो है एक दो समस्या का जो समाधान है वो आपको sarpanch बनने से पहले ही करना होगा, ठीक है। तो इस ध्यान को आप ध्यान रखें कि आपको जो है सबसे पहले किसान का और जो है जो बेरोजगार हैं उन्हें आपको जो है विश्वास दिलाना होगा, ठीक है। ये जो है चौथी trick है, ये आप ज़रूर अपनाएं। जो जो पांचवी trick है वो है देखिए भाषण, ठीक है। आपको जो है भाषण आना चाहिए, भाषण बोलना आना चाहिए और आपके पास आपका रिपुटेशन होना चाहिए, थोड़ा पैसा होना चाहिए आपके पास, तभी जो है आप sarpanch पद पर खड़ा हो सकते हो, ठीक है। ये जो trick है तब काम करेगी। देखिए आपको जो है दस दिन में जो है एक जगह किसी भी क्षेत्र में जहाँ बहुत सारे लोग रहते हैं वहाँ पर जो है आपको भाषण करना पड़ेगा महीने से पहले, ठीक है। एक महीने पहले आपको जो है अच्छा भाषण करना पड़ेगा, ठीक है। आपको उन्हें विश्वास दिलाना होगा सभी ग्रामवासियों को, ठीक है। ऐसे घर घर पे जाएं आप और साथ में जो है भाषण की तैयारी करें और अच्छा भाषण यहाँ पे आप प्रस्तुत करें, ठीक है, ताकि जो है आपका उन पर विश्वास हो सके, ठीक है, आपको जो है वोट मिल सके बहुत सारे, ठीक है। इस प्रकार से जो है आपको थोड़ा सा जो है यहाँ पे पैसे का भी इस्तेमाल करना होगा साथ में, ठीक है। अगर आप इस पांच trick को अपनाते हो अच्छी तरह से, आप 100% जो है gram panchayat में sarpanch का चुनाव जीत जाओगे। मैं आपको 100% गारंटी देता हूँ इस बात की, क्योंकि दोस्तों मैंने जो ये पांच trick है हमारे ही gram panchayat के sarpanch से पूछी है और वो जो है हमेशा इसी जो है trick का इस्तेमाल करते हैं और लगातार चुनाव जीत रहे हैं और बहुत ही अच्छी बहुमत से चुनाव वो जीते जा रहे हैं। जाइए डाउटनट के व्हाट्सएप नंबर आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर और पूछिए मैथ, फिजिक्स, केमिस्ट्री के किसी भी क्वेश्चन का डाउट। तुरंत ही उस डाउट का आंसर आपको वीडियो सॉल्यूशन के साथ मिलेगा। देखिए अब मैंने आपको trick बता दी है कि आपको कौन सी trick इस्तेमाल करनी चाहिए। उससे पहले देखिए आप जो है नियम भी सुन लीजिए, क्योंकि इस बार जो है अच्छे नियम भी लगाए गए हैं जो आपको जानना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे पहला जो नियम है वो है आपकी शैक्षणिक योग्यता को लेकर कि जो आपकी शैक्षणिक योग्यता है sarpanch पद के लिए वो यहाँ पर दसवीं पास होनी चाहिए। लेकिन जो है छत्तीसगढ़ में जो है इस नियम को पालना नहीं की गई, वहाँ पर जो है अनपढ़ भी sarpanch बन सकता है और अन्य राज्यों में जो है यहाँ पर दसवीं पास जो है शैक्षणिक योग्यता रखी गई है। तो ये नियम आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं कितनी आयु होनी चाहिए, तो 21 वर्ष जो है वो आपकी आयु होनी चाहिए sarpanch पद पर खड़ा होने के लिए। और हाँ, एक और बड़ा नियम है कि आपके घर में जो है दो से अधिक बच्चे नहीं होने चाहिए, ठीक है। और ज़्यादा से ज़्यादा जो है दो ही बच्चे आपके घर में होने चाहिए, चाहे वो लड़का हो लड़की, उस पर जो है कोई डिपेंड नहीं करता, दो ही बच्चे होने चाहिए। उससे अगला जो नियम है वो है आपके घर पर शौचालय भी होना चाहिए। शौचालय होना एकदम आवश्यक है, तभी जो है आप sarpanch पद पर खड़ा हो सकते हो और sarpanch का चुनाव लड़ सकते हो, ठीक है। ये जो एक छोटे से बड़े नियम है मैं आपको बता रहा हूँ। अगर आप sarpanch पद पर खड़ा होना चाहते हो तो आप इस नियम को ध्यान रखें, फिर ही sarpanch sarpanch पद पर खड़ा हो और इन पांच trick को फॉलो करें जो मैंने आपको बताई। फिर से आप वीडियो देख लीजिए ताकि आपको पूरा कंप्लीट समझ आ जाए। तो मैं आपको गारंटी शुदा कहता हूं कि आप sarpanch पद पर खड़ा होगे और sarpanch का चुनाव जीतोगे, ठीक है। जब जीत जाओ तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो पहले ही और बेल आइकन को प्रेस कर लो ताकि आपको इसी तरह की जो है sarpanch के रिलेटेड हर जानकारी आपको जो है सबसे पहले मिल सके। और वीडियो को आप लाइक करना, जितना हो सके उतना लाइक करना और शेयर करना सभी को, ताकि सभी को जो है ये जानकारी मिल सके। आपको कोई दोस्त है वो sarpanch पद पर खड़ा होना चाहता है तो उसे ये जरूर शेयर कर देना ताकि उसे पूरा नॉलेज हो सके, ठीक है। और अगर आपका कोई डाउट है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं उसका रिप्लाई जो है हंड्रेड परसेंट दूंगा। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।